स्वागत है Sandhya's Kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं ब्रेड पकौड़ा। ब्रेड पकौड़े के लिए हमने फिलिंग के लिए पाँच से छः आलू ले लिया है, चार हरी मिर्च, पाँच से छः कली लहसुन, अदरक का टुकड़ा, धनिया कटा हुआ। हमने एक कप बेसन ले लिया है, उसमें लाल मिर्च डाल दी हूँ, हल्दी पाउडर डाल दी हूँ, नमक डाल दी हूँ, हींग डाल दी हूँ। स्वाद अनुसार हमने नमक डाला है। चार हरी मिर्च ले लिया है, चार से पाँच लहसुन का लहसुन ले लिया है, अदरक ले लिया। अभी हम अच्छे से उसको कूट लेंगे। अभी हम गैस पे कढ़ाई रख दे रहे हैं। कढ़ाई हमारा अच्छे से गर्म हो जाए, फिर उसमें मैं तेल डाल रही हूँ। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। फिर उसमें हम डाल रही हूँ मेथी दाना, जीरा, दोनों अच्छे से ब्राउन हो जाए। अभी जो कूट के हम रखे थे ना पेस्ट, अभी हम कढ़ाई में डाल दे रहे हैं। कढ़ाई में डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। हल्का सा ब्राउन हो जाना चाहिए हमारा लहसुन अदरक पेस्ट। अभी हम कड़ी पत्ता डाल दे रहे हैं और थोड़ा सा राई डाल दे रहे हैं, आधा चम्मच। अच्छे से ब्राउन हो जाना चाहिए सब। कढ़ाई में अच्छे से खुशबू आना चाहिए सब चीज़ का। और अभी हम अमचूर पाउडर डाल दिए हैं एक चम्मच, हल्दी पाउडर डाल दिए आधा चम्मच, लाल लाल मिर्ची पाउडर डाल दिए आधा चम्मच, धनिया पाउडर डाल दिया एक चम्मच। ये सब डाल के मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अभी हम आलू को तोड़ लेंगे हाथ से। आप लोग को चाहिए तो आप अच्छे से कद्दूकस करके डाल सकते हैं। अभी हम सब तोड़ के अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे, जैसे कि अच्छे से मिक्स हो जाए। बहुत टेस्टी फीलिंग बनता है आलू का। अभी हम एक चम्मच नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। नमक डाल के मैं अच्छे से चला लूँगी, मिक्स कर लूँगी। अभी हम हरा धनिया जो काट के रखे थे अभी पूरा हम डाल देंगे, बहुत सारा हरा धनिया। इसका खुशबू भी बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। ये सब डाल के हम सब मिक्स कर लेंगे।
अभी हमारा फीलिंग बन के तैयार हो गया। अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे, जैसे कि ठंडा हो जाए। अभी हम बेसन में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, शुरू में थोड़ा थोड़ा ही पानी डालना है। थोड़ा सा हम और पानी डाल दे रहे हैं। पानी डाल के अच्छे से हम घोल बना लेंगे, जैसे कि गुठलियाँ ना पड़े। हमें ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला, हमें परफेक्ट घोल चाहिए। अभी हमारा फीलिंग का ठंडा हो गया है, अभी हम ब्रेड पे अच्छे से भर लेंगे। जितना अच्छा ब्रेड में भरेंगे ना, उतना ही अच्छा बनता है, टेस्टी बनता है। अभी हमारा देखो भर के हो गया है, अभी हम दूसरा वाला ब्रेड उसके ऊपर रख देंगे फीलिंग के। देखिए हमारा ब्रेड रख रख दिया है फीलिंग के ऊपर, अभी हम ट्रेंगल में काट लेंगे अच्छे से। इसी तरह से हम ब्रेड को सब काट लेंगे। देखिए मेरा, हमारा ब्रेड अच्छे से परफेक्ट कट के तैयार हो गया है। अभी हम बेसन के घोल में डिप कर लेंगे अच्छे से। अच्छे से डिप करेंगे ना, अच्छे से डिप कर लेंगे ना तो तेल में फीलिंग गिरने का डर नहीं रहता है। ठंडियों में तो ये सब एक ब्रेड ब्रेड कटलेट बहुत अच्छा लगता है। आप लोग ज़रूर बना के खाइए, चाय के साथ तो मज़ा आ जाता है। इसको आप ब्रेड कटलेट भी बोल सकते हैं, ब्रेड पकौड़ा भी बोल सकते हैं। आप लोग इसे क्या बोलते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताना हमें। देखिए हम धीरे से अच्छे से पलट लेंगे, संभाल के, नहीं तो जलने का डर रहता है।
देखिए, इसी इसी तरह हमें दूसरे साइड भी पकाना है, फ्राई करना है। कलर कितना अच्छा है, गोल्डन कलर। वापस हम पलटी करके दूसरी तरफ़ वापस हम गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। देखिए, हमारा एक हो गया है अभी। अभी हम दूसरा भी, दूसरी बार भी करके दिखा देती हूँ आप लोग को। अगर हमारा ब्रेड पकौड़ा आप लोग को पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करना। अब बेल आइकन बटन ज़रूर दबाना। अब हमारा वीडियो आप लोग के पास सबसे पहले पहुँचे। अभी हमारा देखो बन के तैयार हो गया है। अभी हम आप लोग को सर्व करके दिखा देते हैं। आप लोग को चाहिए तो कट करके खाइए, नहीं तो ऐसे भी खा सकते हैं। देखिए, अभी हम टमाटो सॉस से हम सर्व कर रहे हैं। आप लोग को चाहिए तो हरी चटनी से भी खा सकते हैं। ठंडियों में तो मज़ा आ जाता है खाने में, चाय के साथ नाश्ते में बहुत अच्छा लगता है। आप लोग ज़रूर बना के खाइए। देखिए, कितना नरम, सॉफ्ट और क्रंची बन के तैयार हो गया है। Bye bye.